हैलो फ्रेंड स्वागत है आप सभी का हमारी यूटुब चैनल सीजी फिल्मिस्तान में फ्रेंड आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को छत्यगड के जाने माने शिंगर नितिन दुबे के बारे में बताने वाली हूँ कि कैसे उन्होंने अपनी कैरियर की शुरुवात किया और सफलता की सिर्णी पार किया शत्यगड ही शिंगर में नितिन दुबे कोई नया नाम नहीं है दुबे जी एक शत्यगड ही फेमस शिंगर है जिन्होंने कई हिट एल्बम सांग दिये हैं जिनमें से रायगड वाला राजा, कोशाई पान, हायम और श्याननी, चंदरे गीतों ने शत्यगड में तहलका मचा दिया था तो आईए फ्रेंड हम जानते हैं नितिन दुबे जी का जन्मतीन जुलाई को शत्यगड के रायगड में हुआ था इसलिए इन्होंने रायगड वाला राजागित बनाया जो की काफी हिट हुआ और इनका इस्कुली सिक्षा भी रायगड में ही हुआ तो आईए फ्रेंड हम बात करते हैं इनकी श्रंगीत में रुजान कैसा हुआ नितिन दुबे जी जब इस्कुल में पढ़ाई करते थे तब महस्तास साव के उम्र में सन 1988 में 15 अगस्ट 26 जनवरे के अवशर में गीत गाया तब इस्कुल के सिक्षक काफी पसंद किया और शंगीत के प्रतियों गिता में हमेशा पहला इस्थान भी हासिल करते थे तब से संगीत के रुजान बढ़ने लगा दुबे जी का पहला एल्बम सांग है मनमुहनी है गाउं के गुरिया पढ़े पर जावत है शहरिया जो कि सन 2001 में रिकार्ड हुआ था वैसे तो दुबे जी बहुत सारे गाना गाय है लेकिन इनकी उस गाने की बारे में बताएंगे जहां से इनको पहचान मिला है वो है मनमुहनी है गाउं के गुरिया तो काफी चला लेकिन इससे इनको पहचान नहीं मिला लेकिन 2005 में इनका शांग आया है मुर्शांदी इनसे सर जी को पहचान मिला यह शांग दुबे जी का फेवरण सांग था नितिन दुबे जी बचपन से पने घर में अपनी माता और पिता से गीत गाते शुनते आये हैं इनकी मा सुबा भजन वागेरा गाया करती थी पिता जी भी भजन और गजल के शौकीन थे नितिन दुबे जी किशोर कुमार के गानों को शुन-शुन कर शिखा करते थे आपको बता दे कि दुबे जी स्वर्गी गुलाव राम चोहां से दो से तीन साल तक क्लाशिकल की शिक्षप राप्त की आईए हम बात करते हैं नितिन दुबे जी का पहला इस्टे शो शुवताल में हुआ जो कि शारंगर के पहले हैं पंदर अगोस्त की सुभावसर में एक स्कूल के ओपनिंग में यह प्रोग्राम हुआ यहां पर भी हायम और शांदी गाने का काफी डिमांड रहा नितिन दुबे जी का एक शौंग रायगाड़ वाला राजा वो कटेक में रिकार्ड हुआ था यह गाना काफी हीट रहा लोगों के जुबान में यह चड़ गया हर जगा यह रायगाड़ वाला राजा गीत बजने लगा नितिन दुबे जी ने अपना पहला यूटुब चैनल 6 मार्च 2011 को बनाया था अभी के शमय में नितिन दुबे आफिसल चैनल बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग में है क्योंकि इसका कारण है कि इन दिनों नए नए गीत आ रहे हैं नितिन दुबे श्रन ने एक से बढ़कर एक बलाग बस्टर गीत देते जा रहे हैं इसके साथ ही उन्होंने कुछ ऐशा लिखते हैं कि उनके गाना एक नार्मल आदमी की जिन्दगी को परिवर्तित करके रख देता है और मोटिवेट के साथ आगे बढ़ने की पेड़ा इस्तरोध भी है नितिन दुबे बहुत सारे इल्बम सांग भी गाच चुके हैं इसके साथ ही नितिन दुबे लगातार एक शिबढ़कर एक सुपरहीट गीत देते जा रहे हैं जो कि लोगों को शुनने के लिए मजबूर कर देता है और दुबी जी जैसी सिंगर हमारी शुतिरगड के लिए बहत जरूरी है